पार्टनर्शिप बिजनेस, पार्टनर्शिप सबसे पहले समझते हैं क्या होती है, पार्टनर्शिप एक रिलेशन्शिप में बिजनेस चलता है, देखिए, जैसे आप दो फ्रेंड स्कूल में पढ़ते थे, अच्छी आपके पीछे बॉंडिंग है, फिर आपने कॉलेज कि किया, फिर आपने IIM से MBA किया, और अब आप क्या करना चाहते है, जॉब नहीं करना चाहते है, आपको क्या लगता है, जॉब में कुछ फाइदा नहीं है, हम अपना कुछ बिजन सेट अप करेंगे, तो आप अकेले करने में capable नहीं हो, पूछो क्यों, क्योंकि आप में से ए तो partnership normally ऐसे खुलती है, दो लोग, skillful लोग मिलते हैं, है ना, दो skillful लोग, या दो लोग पार छोड़ी-चोड़ी capital लगा ही और बिजन सुरू कर दिया, तो इसके अगर meaning पढ़ी जा है, तो क्या निकल क्या है, कि देखो partnership, मैं simple पढ़ रहा हूँ, बीना पढ़े, बीना दे लेकिन हमें साइस में क्या होता है, sharing होती है, प्रॉफिट एक agreed ratio में distribute होता है, ठीक है, अब आजाओ इसके features पे, features क्या है, partnership के, features में पहला feature क्या बता है, formation, formation ज्यादा easy नहीं है, लेकिन ज्यादा tough भी नहीं है, देखो, mutual agreement दोनों की agree हो गया, अगर आप दोनों की thinking same है, तो हम limitation पढ़ेंगे, conflict हो सकता है, limitation पढ़ेंगे, दोनों लाई यहां भी हो सकती है, human tendency, membership, बताइए, membership क्या होता है, maximum, at least two, minimum, minimum two member तो चाहिए, maximum कितने हो सकते है, 50 partners, इस से यादा पुराना, old नहीं, 50 हो सकते है, कितना तुमारे book में, 100 किस case में है, पढ़ा, पढ़ा line पढ़ो 100 किस case में हो सकते है, line पढ़ो, पूरा sentence पढ़ो हापे, section 464 of the companies at two round 30, maximum number of partners in a partnership can be 100, yes, देखो, पहले ये limit अब बदल चुकी है, पहले maximum limit थी 10, फिर हुई 20, फिर 50, और अभी current में क्या है, 200, 100 कितने पढ़े तुम नहीं वांचु, 100, Sir at present the maximum number of members is 50, at present 50, फिर हो सकते हैं, चीक है, तो हमारे notes में आप लिख लीजे वहां पे, कि partnership में maximum partner कितने हो सकते हैं, 50, not more than that, अगर आप 50 से उपर कर रहे हैं, तो आपको nature change करना पड़ेगा, फिर आप partnership नहीं है, कोई और business segment में चलेगा, ठीक है, अब आजाए आप liability, liabilities क्य होती है, यहां पे shared हो जाएगी दोनों के बीच में, दोनों के बीचे क्या हो जाएगी shared, लेकिन यहां पे भी partnership में individual liability unlimited होती है, सोचो एक partner देने से माना कर रहा है, दोनों partner लोन लिया था bank से, और एक partner माना कर रहा है, मैंने देना लोन, तो कौन देगा, उसको अकेले देना पड़ेगा, इसलिए partnership में liability unlimited बोली जाती है, ठीक है, next क्या है, risk bearing, risk बताओ कैसे bear होगा, shared होगा, descent making कैसे होगी, shared होगी, आपा से पूछ कियोगा, continuity हो सकती है, नहीं, continuity हो सकती है, ब्रेक हो सकती है, अगर दो से ज़्यादा partner है, तो continuity हो सकती है, लेकिन दो partner थे, एक die कर गय एक थोरण चला पाएगा partnership, वो तो soul partnership convert हो गई, तो अगर 3, 4, 10, 15, 20 partner है, एक आदा कोई किसी को हो गया, तो चल सकती है, continuity यहाँ पर dangerous भी है, लेकिन हो चल भी सकता है, mutual agency समझते हैं, हमेशा partner, partnership में business कैसे कराता है, जैसे agent हो, आप कैसे represent करते हो, agency, मैं मालिक नहीं हूँ, I am agent of that firm, हमारा एक नाम होता है partnership में, partnership business के नाम रखा जाता है, जैसे साहिल and Abbas partnership, तो यह क्या है, दोनों partnership में partner है, but साहिल will always act like he is a form of that partner, and Abbas will act as a form of that partner, agent represent करते हैं, mutual agency हो गया, registration ज़रूरी है नहीं है, इस पर question अलग से आप, अभी topic भी आएगा, registration पर, देखो, registration partnership में ज़रूरी नहीं है, लेकिन law बोलता है, law बोलता है कि आपस में लडाईयां ना हो, dispute ना हो, एक दूसरे पर case तभी कर सकते हो, जब partnership क्या होगी, registered, तो वैसे compulsory नहीं है, partnership friendship में खुल जाती है, लेकिन चाहिए क्योंकि आगे dispute नहीं हो, क्योंकि court फिर आपके स साथ आगए, हाँ आगए, पहले अकेले partnership, business कर देखे अकेले, अब partner, अगर fund कम पढ़ रहा है, तो और partner जोड़ लो, लेकिन maximum कितने रह सकते हो, 50, risk क्या है, share हो जाएगा, secrecy हो सकती है, क्या secrecy, पढ़ो इस line को, हिमाल से, partnership को अपने account, publicly नहीं देने पढ़ते है, company को देने maintain secrecy, in that way, we can say that partnership can maintain its secrecy about its business, now limitation, limitation, liability क्या यहाँ पर, यह limitation बन गई, partner को अकेले जिलना पड़ सकता है, resource limited हो सकते है, पूछो कैसे, अगर दो ही partner है, तो limited है, तीसरा partner लेना पड़ेगा, conflict हो सकता है, बिल्गुर हो सकता है, possibility, continuity break हो सकती है, हो सकती है, अगर partner, दो ही है, public confidence हो सक सकता है, नहीं हो सकता, पूछो कैसे, क्योंकि आप public को document दिखाते हैं नहीं हो, accounts दिखाते हैं नहीं हो, public को आपे विश्वास नहीं, इसको important लगाओ, types of partners, this is important topic, types of partner, types of partner, चले देखिए, कितने partner हमारे पास बताए, active है, sleeping है, secret है, nominal है, और partnership by estoppel है, ठीक है, हैं सब की book में देल में समझा रहा हूँ, साहिल और हिमांचू ने partnership खोली, शाहिल के पास बहुत पैसा है, तो इसने कहा, मैं business पैसा तो लगा दूँगा, बट मैं firm में नहीं आऊँगा, ठीकि भाई, मेरा already कोई business है, या मैं job भी करता हूँ, तो I can only invest, बट हिमांचू क्या कर रहा है, दि पैसा लगा के बैठे गया, और सिर्फ क्या मांगने आता है, प्रॉफर के, sleeping भी हो गया, nominal क्या होते है, nominal कौन होते है, nominal partner, पढ़ो जारा, पढ़ो, A nominal partner is one who allows the use of his or her name by a firm, but does not contribute capital, Sahil ने कम सकम पैसा तो लगाया था, लेकिन अब तो nominal partner एक सिर्फ क्या कर रहा है, ना तो पैसा लगाँगा, ना कुछ, मैं सिर्फ, नाम दे रहा हूँ, तो इबता हो कैसे होता होगा, यैसे माल लो कोई बहुत बड़ा तो that is nominal partner, partner बे एस्टोपल पढ़िए, A person through his or her own initiative, conduct or the behavior, gives and the impression to the others, he or she is a partner of the firm, he or she does not contribute capital to the firm, अब लो, लोजिक, एस्टोपल समझते हो, दोखा, दोखा, दोखा मतलब आप लोगों को show कर रहे हो, आप partner हो, ऐसा impression दे रहे हो, आप partner हो, लेकिन आप partner हो, लेकिन आपने पैसा लगाया है, नहीं, लेकिन अगर किसी को आपने दोखा दिया, तो आप liable हो जाओगे नहीं, हो जाओगे, तो ऐसा ना करो कि आप partner नहीं हो, फिर भी show कर रहे हो, इसे बोलते हो, पार्टनर भाई, एक minor partner भी होता है, एक कौन होता है, minor partner, book में पार्टनर भाई समझायता हूँ, minor simple सी person है, कोई person जो 18 years से below age का है, उसको आप partner बना सकते हो, law में ऐसा लिखा है, बड़ उ partnership at will, this type of partnership exists at will of the partner, will मतलग, जब मर्जी partnership खोली, और जब बन करेगा, बन कर देंगे, ये will पे depend है, particular partnership, this type of partnership is formed for a specified time period, accomplishment particular project, जब खतम हो जाएगा, हमने partnership खोला किसलिए, ये काम करेंगे, जैसी हो काम खतम partnership, dissolve, खतम, general partnership क्या होती है, general partnership, the liability of partner is, limited and joint, the partner enjoy the right to participate in management of the firm, their act are binding each other's, well on the firm, registration of firm is optional, existence of firm affected by death, lunacy, insolvency, or retirement of partner, general partnership मतलब होता है, जिसमें partnership में, liability क्या है, unlimited, unlimited है, और limited liability partnership नहीं आगे, इसकाम क्या बलते है, आप पर्सनली अपने घर से पैसे नहीं लाने पड़ेंगे, आप बोल दोगा, मैं तो इतना ही share कर सकता था, और मैंने उतना ही share करना है, मैं अब इस से यादा liability पे नहीं करूँगा, माइनर ऐसे पार्टर समझा दिया मैंने, yes sir, partnership deed पे आओ, partnership deed टॉपिक पे देखिए, partnership deed समझते हैं क्या होती है, नहीं, वो need है, partnership deed क्या होती है, साहिल और हिमांशू partnership करने जा रहे हैं, तो मैंने इनको बोला, आप future में लडोगे, तो इससे अच्छा एक document तयार कर लो, कि आप profit किसमें बांटोगे, किस ratio में, कौन कितनी capital लाएगा, कौन active काम करेगा, कौन sleeping, कौन reserve कैसे बांटेगा, new partner commission कौन कराएगा, retirement में क्या क्या मिलेगा, interest on capital rate क्या होगा, rules regarding registration क्या होंगे, banking transition कौन करेगा, profit sharing ratio क्या होगा, capital कौन invest करेगा, कितना करेगा, duties and responsibility क्या होगी partner की, salary किसको कितनी मिलेगी, rule applicable क्या होंगे, method of solving dispute क्या होगा, लडाई होगी, तो कौन किस court में जाएगा, ठीक है, और accounting period क्या follow करेगा, और procedure क्या होगा, dissolution का, ये सारी चीज़े partnership बंद हो जाना, dissolution, ठीक है, अब एक simple सा question पढ़ते है, क्या registration compulsory है, is registration of partnership compulsory, answer is no, compulsory नहीं है, but it's for the benefit of partnership and partners, you must register your partnership, च्योंकि फिर आप case नहीं कर पाओगे, अच्छा एक बाब बताओ, अगर partnership registered नहीं है, तो कोई third party claim कर सकती है, आप पे bank को गयरा, कर सकती है, तेकिन आप claim नहीं कर पाओ, क्या आप registered है, ठीक है, तो इसका मतलब question exam में आता है, तो हम क्या बोलेंगे, partnership में registration क्या है, optional है, लेकिन for the benefit of partnership, business, partners, it is must for registered of partnership, this is all about our partnership, हाने discuss कर लिया, कर दो चिस कर दो lasciकती है, तो सिस्ख्राप दोन है, तो नHH कर रहें आता है, तो आपर ढेंगे ञाएं Pacific क को अक्या है, पुरसे अपरान एंढ़ा सक्वातिन को टो सकती है, था्यदान 사진, बज़ते हैं दो इस भींशबियर में जिस्बधान से ये